Hello guys, welcome back my YouTube channel. तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। तो आज के वीडियो के बारे में अगर हम बात करते हैं तो हमारा टॉपिक चल रहा था सोसाइटी एंड Community, यानी समाज और समुदाय के बारे में। तो समाज और समुदाय के बारे में हम बात कर रहे थे अपने पिछले वीडियो में समुदाय के बारे में। तो समुदाय की डेफिनेशन, समुदाय क्या होता है, जो उसके मीनिंग और डेफिनेशन है, ये दोनों मैंने आप लोगों को क्लियर करके बता दिया था। हमारा लास्ट टॉपिक जो था समुदाय के प्रकार, है ना, टाइप्स ऑफ Community. तो मैंने उसमें आप लोग को बताया था कि समुदाय के दो प्रकार होते हैं। पहला था ग्रामीण समुदाय और दूसरा था नगरीय समुदाय। तो हम ग्रामीण समुदाय की आज बात कर रहे हैं। तो ग्रामीण समुदाय में मैंने आप लोग को बताया था कि प्रारंभिक काल से ही मानव जीवन का निवास स्थान जो है वो ग्रामीण क्षेत्र रहा है। धीरे धीरे एक ऐसा समय आया है जब हमारी ग्रामीण जनसंख्या जो है वो परम सीमा पर पहुँच गई थी। आज का औद्योगिकीकरण, शहरीकरण का प्रभाव जो है वो मानव को शहर की तरफ इस तरह से आकर्षित कर रहा है जिसकी वजह से लोग जो है वो गाँव में ना रहकर अब शहर का रुख कर रहे हैं। लेकिन आज भी जो हमारा शहरी वातावरण है वो काफी प्रदूषित है और गाँव की पवित्रता एवं शुद्धता को देख ग्रामीण समुदाय में बसने के लिए कहीं ना कहीं लोग जो है वो प्रोत्साहित हो रहे हैं। आज ग्रामीण समुदाय के बदलने वाले परिवेश में ग्रामीण समुदाय को परिभाषित करना थोड़ा सा कठिन हो चुका है, लेकिन फिर भी हम कह सकते हैं कि ग्रामीण समुदाय जो है एक ऐसा समुदाय है जिसके अंतर्गत लोग जो है वो रहकर कहीं ना कहीं अपने जीवन को सुचारू रूप से चलाने की कोशिश कर रहे हैं। अब ग्रामीण समुदाय से हमारा तात्पर्य हो गया है ऐसे लोग जहाँ पर ऐसी जगह जहाँ पर अधिकाधिक लोगों का जीवन जो है वो कृषि एवं उससे संबंधित कार्यों पर निर्भर रहता है, जबकि नगरीय समुदाय जो है वो उल्टा है। नगरीय समुदाय में लोग जो है वो व्यवसाय कार्यों पर, अपने नौकरी पर, अपने स्टडी पर, आदि लोगों पर, आदि चीजों पर लोगों का जीवन जो है वो डिपेंड करता है। अब ग्रामीण क्षेत्र की बात करें तो ग्रामीण समुदाय की कुछ विशेषताओं की आज हम बात करते हैं तो कि ग्रामीण समुदाय की विशेषताएँ क्या हैं और इन्हीं विशेषताओं को देखते हुए जो ग्रामीण समाज है हमारा वो कहीं ना कहीं अपने में ही सक्षम है। तो ग्रामीण समुदायों की कुछ ऐसी विशेषताएँ होती हैं जो अन्य समुदाय में नहीं पाई जाती हैं। ग्रामीण समुदायों में पाए जाने वाला प्रतिमान एक विशेष प्रकार का होता है, जो आज भी कुछ सीमा तक नगर समुदाय से अलग है। अब ग्रामीण समुदाय की जो विशेष हैं, उसमें कुछ प्रमुख विशेषताएँ जो हैं, उनके टोटल टेन पॉइंट्स हैं। तो मैं आप लोग को एक एक पॉइंट्स करके समझाती हूँ। तो उसमें पहला पॉइंट्स जो है हमारा कृषि व्यवसाय है। अब कृषि व्यवसाय से हमारा तात्पर्य हो गया कि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले अधिकाधिक लोग जो है वो खेती पर ही अपना जीवन व्यतीत करते हैं। तो उनका जो व्यवसाय है वो मेन रूप से जो है वो कृषि का होता है। कृषि करके ही वो अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। जो गाँव में रहने वाले लोग हैं उनका ज़्यादातर जो आ, काम का चलन होता है वो कृषि व्यवसाय ही होता है। सेकेंड पॉइंट आएगा हमारा प्राकृतिक निकटता। अब प्राकृतिक निकटता क्या है? गाँव का वातावरण आपको पता है, आप अपने गाँव भी कभी गए होंगे, आपने कोई गाँव देखा होगा तो वहाँ पे आपने देखा होगा वहाँ हरियाली ज़्यादा है, वहाँ पेड़ पौधे ज़्यादा है, वहाँ की वायु जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्वच्छ होती है और पवित्र होती है। इसीलिए प्राकृतिक चीज़ों से लोगों का कहीं ना कहीं जुड़ाव जो है वो ज़्यादा होता है, उनकी निकटता जो है उनसे अत्यधिक होती है। इसीलिए लोग जो है वो अक्सर सोचते हैं कि हम छुट्टियों के समय में अपने गाँव में जाएँ, क्योंकि शहर का जो वातावरण है, जो शहर की हवा है, वो काफ़ी ज़्यादा प्रदूषित हो चुकी है आज की वजह से। तो इसलिए जो प्राकृतिक निकटता है वो हमें गाँव में ही देखने को मिलती है। थर्ड पॉइंट है हमारा जातिवाद एवं धर्म का अधिक महत्व। अब गाँव में आप जाएँगे तो नेचुरली बात है, पुराने समय के लोग होंगे जो पुराने रीति रिवाजों को, जाति को, धर्म को अत्यधिक मानते हैं। अब गाँव में जब पहले के टाइम में जब शादियाँ होती थी तो जो आजकल के टाइम में जो लव मैरिज हो रही है, लव कम अरेंज मैरिज हो रही है, तो ये पहले के टाइम में ये सारी चीज़ों का चलन नहीं था। आपके माँ बाप ने जहाँ जिस भी जगह आप लोगों की शादी तय कर दी तो शादी वहीं होती थी। और पहले के टाइम में लोग एक दूसरे को शादी से पहले एक दूसरे से मिलते नहीं थे, बातचीत नहीं करते थे, एक दूसरे को देखते नहीं थे। तो वहाँ पे क्या था कि आपको अपने ही धर्म के व्यक्ति से शादी करनी है। तो एक ये जातिवाद और ये धर्म का जो है वो गाँव में अत्यधिक महत्व था और आज की डेट में भी है कहीं ना कहीं। नेक्स्ट है हमारा फोर्थ पॉइंट जो है सरल और सादा जीवन।
गाँव के रहने वाले जो ग्रामीण समुदाय के लोग हैं, उनका जीवन जो है वो सरल होता है। उनके लिए तीन चीज़ें वो बहुत महत्वपूर्ण रखती हैं, रोटी, कपड़ा और मकान। अगर किसी व्यक्ति के पास ये तीन चीज़ें हैं तो वो अपना जीवन जो है वो सबसे अच्छा समझता है और उसको अच्छे तरीके से जीने की कोशिश करता है। उनका जीवन जो है वो बहुत ही सादा और सरल तरीके से होता है। उनको शहरी लोगों की तरह बनावटी चीज़ें करनी नहीं आती हैं। जैसे हमारे शहर के खान पान में कई सारे जो हैं वो वैसे ऑयली फूड्स हैं, जंक फ़ूड हैं, ये सारे फूड्स आ चुके हैं। लेकिन गाँव के में आज भी वही सरसों का साग, मक्के की रोटी, गुड़, चना, छाछ है या लस्सी है, ये सारी चीज़ों को ज़्यादा प्रेफर किया जाता है। तो गाँव में रहने वाले जो ग्रामीण समुदाय के लोग हैं, उनका जीवन जो है वो सरल और सादा होता है। अब फिफ्थ पॉइंट फिफ्थ पॉइंट जो है वो है संयुक्त परिवार। फिफ्थ पॉइंट जो है हमारा ग्रामीण समुदायों की विशेषता में जो हमारा फिफ्थ पॉइंट है वो है संयुक्त परिवार। तो संयुक्त परिवार से हमारा तात्पर्य हो गया कि आज के टाइम में आप देखिए संयुक्त परिवार जो है वो कहीं ना कहीं एकल परिवार होकर रह गया। अब बात आती है संयुक्त परिवार। तो संयुक्त परिवार आप सभी को पता होगा, ऐसा परिवार जिसमें दादा दादी, चाचा चाची और मम्मी पापा, उनके बच्चे, चाचा चाची के बच्चे तो ये परिवार जो है जो आपस में मिलजुल कर एक ही घर में रहता है, उसको हम संयुक्त परिवार कहते हैं। तो संयुक्त परिवार जो है वो अधिकतर जो है वो ग्रामीण समुदाय में ही देखा जाता है। आप जितने जब भी शहर की शहरी समुदाय में देखेंगे या नगरीय समुदाय में देखेंगे तो उसमें यही होगा कि लोग जो है वो छोटे छोटे फ्लैट्स में हैं छोटे छोटे मकान में माँ बाप हैं और दो बच्चे हैं। अब बस यही क्या कहते हैं वो चलन हो गया है कि मम्मी पापा और दो बच्चे। तो ये एकल परिवार कहलाते हैं या एकांकी परिवार कहलाते हैं। और जो संयुक्त परिवार हैं ये ज़्यादातर जो है वो गाँव में ही देखे जाते हैं, क्योंकि आज भी गाँव में रहने वाले जो परिवार हैं वो आपस में एक दूसरे को समझते हैं, एक दूसरे की मदद करते हैं, इसलिए संयुक्त परिवार जो है वो सबसे ज़्यादा अच्छे परिवार माने जाते हैं। सिक्स्थ पॉइंट है हमारा सामाजिक जीवन में समीपता। अब जो व्यक्ति का जो ग्रामीण समुदाय के अंतर्गत जो सामाजिक जीवन है, जो उसके रहन सहन की आदतें हैं, उसको किस तरीके से समाज के साथ सामंजस्य बैठाना है, उनका सामाजिक जीवन के साथ ज़्यादातर समीपता होती है। वो समझते हैं कि किस तरीके से उनको एक दूसरे के साथ कैसा व्यवहार रखना है, कैसा समाज के साथ उठना बैठना होगा उनका, किस हिसाब से वो समाज के साथ अपना सामंजस्य बैठा पाएँगे। सेवंथ है सामुदायिक भावना। सामुदायिक भावना से हमारा तात्पर्य हो गया मिलकर एकजुट होकर के कोई भी कार्य करना।
तो ग्रामीण समुदाय के अंतर्गत जो सामुदायिक भावना है वो ज़्यादातर देखी जाती है। लोग आपस में एक दूसरे के साथ मिलते हैं, तीज त्योहार मनाते हैं, एक दूसरे की परेशानियों में शामिल होते हैं। हर एक घर, एक के घर का दुख जो है वो दूसरे के घर का दुख समझा जाता है। तो लोग जो है वो आपस में मिलजुल कर कार्य करते हैं। एट्थ जो है पॉइंट है वो है स्त्रियों की निम्न स्थिति। अब स्थितियों की, स्त्रियों की निम्न स्थिति से हमारा तात्पर्य हो गया कि ग्रामीण समुदाय की जो विशेषता है उसमें ये पॉइंट सबसे ज़्यादा मस्ट है, क्योंकि स्त्रियों की निम्न स्थिति की वजह से ही आज ग्रामीण समुदाय जो है वो कहीं ना कहीं से पिछड़ा हुआ है, क्योंकि पहले के टाइम में लोग जो है वो लेडीज़ को पढ़ाना प्रेफर नहीं करते थे, वो घर से बाहर नहीं निकल सकती थी, वो अपने ऊपर आश्रित नहीं थी। आज की जो टाइम है उस समय तो आज की डेट में तो लेडीज़ जो है वो अपने ऊपर आश्रित हैं, वो नौकरी कर रही हैं, पढ़ाई कर रही हैं, घर से बाहर निकल रही हैं, लेकिन गाँव में ऐसा नहीं था। गाँव में गाँव में जो है वो लड़कियों की ज़िंदगी सिर्फ़ खाली घर और चौके चूल्हे में ही झोंक दी जाती थी। तो इसलिए स्त्रियों की निम्न स्थिति ग्रामीण समुदाय में देखने को मिलती है। नाइन पॉइंट है हमारा धर्म एवं परंपरागत बातों में अधिक विश्वास। जो भी धर्म है, जातिवाद है, धर्मवाद है, जो भी धर्म है, उन चीज़ों में ग्रामीण समुदायों का अत्यधिक विश्वास रहता था। टेंथ पॉइंट है हमारा भाग्यवादिता एवं अशिक्षा का बाहुल्य। जो ग्रामीण समुदाय है वहाँ पर अशिक्षा का बाहुल्य था, मतलब लोगों को लोग सोचते थे कि पढ़ाई वढ़ाई करके क्या करनी है, बच्चों को तो कृषि क्या कहते हैं काम करना है, घर के काम करने हैं लड़कियों को, तो कभी जो है वो पढ़ाई को जो है वो कभी ज़्यादा उन लोगों ने प्रेफरेंस दी ही नहीं। उनकी तरफ़ से वो जो था कि बस लड़कों को जो है वो कृषि क्या कहते हैं कृषि के काम में लग जाना है और लड़कियों को जो है वो शादी करके दूसरे घर में चले जाना है। तो बच्चों के लिए चाहे बड़ों के लिए वहाँ पे शिक्षा को कभी भी महत्व नहीं दिया गया। तो ये टेन पॉइंट जो थे ये हैं ग्रामीण समुदाय की विशेषताएँ। तो आज का मेरा वीडियो जो है मैं यहीं ख़त्म करती हूँ। ये टेन पॉइंट्स मैंने आप लोग को समझा दिए हैं। मैं अपने वीडियो में इन टेन पॉइंट्स की फ़ोटोज़ भी आपको डाल दूँगी, तो उससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि मैंने कौन कौन से पॉइंट्स बताए हैं और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो इनको आप अपनी कॉपी में नोट ज़रूर कर लीजिएगा। और आप लोग को मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। और अगर आप लोग को किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं आप लोग की कोई भी प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व कर दूंगी। Thank you.